Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो cbsE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो या बिहार बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and functions. और इस यूनिट का हम पहला चैप्टर कवर कर रहे हैं जो कि है cell the unit of life. आपके ncert में ये चैप्टर नंबर 8 है और हम इस चैप्टर का एक टॉपिक कवर करने, करने वाले हैं जो कि है cell theory. क्या है? Cell theory. तो चलते हैं cell theory की तरफ। Cell theory किसने दी है ये सब बातें कर लेते हैं। चलिए, इससे पहले हमने कवर किया है व्हाट इज cell, है ना, cell क्या होता है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है प्लीज फटाफट जाइए, पहले वो वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने क्या-क्या चीजें कवर कराई है, फिर उसी के साथ ये कंटिन्यू करना cell theory, राइट। चलिए, तो सारे बच्चे आ गए होंगे अब, आई होप सो। और जो बच्चे नहीं आए हैं प्लीज उनको लिंक शेयर कर दीजिए तो वो भी जल्दी से जल्दी जुड़ सके। और सारे बच्चे अपने अटेंडेंस लगा दीजिए। कैसे लगाना है अटेंडेंस वो तो आपको पता ही है, कैसे लगाना है जल्दी बताइए, वीडियो को लाइक करके और अपने दोस्तों भाई बहनों पड़ोसियों को वीडियो को शेयर करके। चलिए तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ, cell theory की तरफ, राइट। तो cell theory की अगर मैं बात करूं तो पहले हम थोड़ा ब्लैंक स्लाइड पे कुछ समझ लेते हैं cell theory के बारे में। तो देखिए, cell theory की अगर मैं बात करूं, किसकी, cell theory की अगर मैं बात करूं तो cell theory जो है किसने दी थी, जल्दी बताइए। Given by Matthias Schleiden, Matthias Schleiden and Theodor Schwann, right. किसने दी थी? Matthias Schleiden and Theodor Schwann ने, राइट। तो ये दोनों साइंटिस्ट ने क्या दी थी? Cell theory, राइट। चलिए तो देखते हैं मैथियस श्लीडन के बारे में, ये कौन थे, कहां से आए थे। तो मैथियस श्लीडन की मैं बात करूं ये क्या थे? जर्मन बॉटनिस्ट थे। क्या थे? जर्मन बॉटनिस्ट, राइट। क्या थे? जर्मन बॉटनिस्ट। इन्होंने कब स्टडी करी थी जल्दी बताइए? 1838। आपकी ncert बोलती है 1838 में इन्होंने स्टडी करी थी। और ये कहाँ से थे? जर्मन से थे। इनका अगर मैं बात करूं ये कौन थे, तो ये साइंटिस्ट थे। किसके? बॉटनी के, बॉटनिस्ट थे, राइट। चलिए तो अब बात करते हैं इन्होंने क्या बोला था, इन्होंने क्या बोला था। बट इससे पहले याद रखना है जर्मनी और बॉटनिस्ट थे, इन्होंने कब काम किया था। तो देखिए स्क्लीडर ने पहले काम किया 1838 में, स्वान इनके एक साल बाद आए, उन्होंने काम किया 1839 में, राइट। अब आती है मेन पॉइंट कि कौन जर्मन था कौन बॉटनिस्ट था। हमें ये तो याद रखते, रख लेते हैं कि एक जर्मन थे, एक बॉट, एक आपके ब्रिटिश थे, राइट। बट कौन जर्मन थे कौन ब्रिटिशर थे ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। वहीं पर कौन बॉटनिस्ट थे कौन जूलॉजिस्ट थे ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। तो देखिए मैं दूसरे साइंटिस्ट की बात करूं तो दूसरे साइंटिस्ट कौन थे हमारे? दूसरे साइंटिस्ट थे हमारे थियोडर स्वान। कौन थे? थियोडर स्वान। तो अगर मैं बात करूं थियोडर स्वान की, तो थियोडर स्वान ने कब करी थी स्टडी, जल्दी बताइए इनकी स्टडी कब हुई थी? इनकी स्टडी हुई थी 1839 में। कब हुई थी? 1839 में। अभी मैंने बोला इनके एक साल बाद ये आए थे। अब देखिए कैसे याद रखना है आपको कि कौन जर्मन थे, कौन ब्रिटिशर थे, कौन बॉटनिस्ट थे, कौन जूलॉजिस्ट थे। तो स्वान जो है ना, स्वान कुछ होता है हंस, हंस को हम क्या बोलते हैं? स्वान। और हंस क्या है? एक एनिमल है। क्या है? एनिमल। तो इन्होंने किस पे स्टडी की जल्दी बताइए, इन्होंने किस पे स्टडी करी? एनिमल पर। किस पर स्टडी करी? एनिमल, राइट। इन्होंने किस पर स्टडी करी? एनिमल पे स्टडी की। तो ये क्या थे? पहली बात तो ये जूलॉजिस्ट हो गए। ये क्या हो गए? जूलॉजिस्ट, राइट। तो ये हो गए जूलॉजिस्ट। अब बात आती है ये कहाँ से थे, है ना। चलिए तो देखिए अगर मैं बात करूं स्वान या एनिमल, तो ह्यूमंस एनिमल होते हैं, राइट। ह्यूमंस भी एनिमल होते हैं। थोड़ा सा मैंने दिमाग में बिठाने की कोशिश करी है क्योंकि मैं कंफ्यूज होती थी तो मैंने तो ऐसे ही याद रखा था। तो ह्यूमंस एनिमल होते हैं, हायर एनिमल्स हैं हम। तो ह्यूमन एनिमल है। अब ह्यूमन की अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो हम भी ह्यूमन है और हम पर राज किसने किया था? काफी समय तक हम पर किसने राज किया था? ब्रिटिशर्स ने। किसने? ब्रिटिशर्स ने, राइट। तो थियोडर स्वान क्या थे? ब्रिटिश।
राइट? क्या थे? ब्रिटिश जूलॉजिस्ट। तो एक ब्रिटिश थे तो दूसरे कौन हो गए? जर्मन, राइट? एक बॉटनिस्ट हो गए, एक जूलॉजिस्ट हो गए। तो जूलॉजिस्ट को याद रखना, बॉटनिस्ट अपने आप याद हो जाएगा आपको, राइट? अब इन्होंने क्या बोला था, इन्होंने बोला क्या था अपनी थ्योरी में? इन्होंने बोला कि all plant composed of composed of different type of cell, all plant composed of different types of cell, right? और ये different types of cell जो है they form and form and form tissue, right? तो इन्होंने क्या बना लिया? टिश्यू बना लिया। ये किसने बोला? मैथियस क्लीडन ने। मैथियस क्लीडन जो थे वो क्या थे? जर्मन बॉटनिस्ट थे। इन्होंने बोला all plant composed of different types of cell, और ये डिफरेंट टाइप ऑफ cell जो है मिलकर क्या बनाते हैं? टिश्यू बनाते हैं, राइट? इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए। फिर बात आती है किसकी? थियोडर स्वान की, जो कि कब आए थे? 1839, मतलब इन्होंने स्टडी करी 1839 में। ये स्वान, स्वान मतलब हंस, हंस मतलब एनिमल, एनिमल मतलब एनिमल की स्टडी करने वाले साइंटिस्ट को हम क्या बोलते हैं? जूलॉजिस्ट। एक और फिर बात आई थी ऐसे कि एनिमल, एनिमल हम भी एनिमल हैं, तो हम पर राज किसने किया था? ब्रिटिशर्स ने। तो ये क्या है? ब्रिटिश जूलॉजिस्ट है। क्या है? ब्रिटिश जूलॉजिस्ट। तो इन्होंने तीन पॉइंट्स कहे थे। इन्होंने क्या बोले थे? तीन पॉइंट्स। पहला पॉइंट था इनका थिन, थिन मेम्ब्रेनस आउटर लेयर, जिसे आज हम क्या बोल रहे हैं? Plasma membrane, called plasma membrane, right? Thin outer layer called plasma membrane, right? फिर दूसरा पॉइंट था इनका, ये पॉइंट को आपको याद रखना है, cell wall is the unique, unique feature of plant cell. मतलब cell वॉल सिर्फ किसमें पाई जाती है? प्लांट cell में, एनिमल cell में नहीं पाई जाती, राइट? फिर नेक्स्ट इनका था animal and plant Animal and plants, animals and plants are composed of, are composed of, of cell and product of cell and product of cell. ठीक है, इनका कहना है कि जो एनिमल्स एंड प्लांट्स होते हैं वो किससे बने होते हैं, cell और cell के प्रोडक्ट से, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। और आई होप अब तक तो आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। फटाफट जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है जल्दी जल्दी कर दीजिए सारे के सारे बच्चे, है ना, बिना किसी देरी के। ओके, चले तो चलते हैं, क्या बोल रही है ncert. इन 1838, कब, 1838 में, In 1838 Matthias Schleiden, a German botanist, क्या थे ये, जर्मन बॉटनिस्ट थे। इन्होंने क्या किया, examine a large number of plants, इन्होंने प्लांट पर स्टडी करी and observe that all plants are composed of different kind of cells which form the tissue of plant, है ना। इनका कहना था कि सारे के सारे प्लांट्स जो है वो किससे मिलकर बने हुए हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ cell से मिलकर बने हैं, और ये डिफरेंट टाइप ऑफ cell जो है क्या बनाते हैं, टिश्यू ऑफ प्लांट्स, राइट, जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ टिश्यूज होते हैं, राइट। चलिए, at about the same time, है ना, सेम सेम टाइम पर इन्होंने 1838 में, इन्होंने 1839 में, एक साल ही, right. Theodor Schwann in 1839, a British zoologist, studied different type of animal cell. इन्होंने किस पर स्टडी करी, एनिमल cell पे, क्योंकि ये जूलॉजिस्ट थे, वो बॉटनिस्ट थे, तो उन्होंने प्लांट पर करी, right. And reported that cell had thin outer layer which is today known as the plasma membrane. कि इन्होंने कहा cell के ऊपर क्या होती है, एक थिन आउटर लेयर होती है जिसे हम क्या बोल रहे हैं आज, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जिसे हम क्या कह रहे हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, राइट। चलिए इतना क्लियर हुआ। नेक्स्ट है, he also concluded based on his study on plant tissue. अब भाई सिंपल सी बात है, इन्होंने एनिमल टिश्यू पे स्टडी करी, तो ये अब प्लांट टिश्यू पे स्टडी किसने कर ली थी, हमारे स्क्लीडन ने, तो इन्होंने मैच किया। तो इन्होंने देखा कि एक जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर एक और कवरिंग होती है, ऐसी कवरिंग प्लांट cell में है बट एनिमल cell में देखने को नहीं मिल रही। इसका मतलब ये है कि ये जो आउटर एक एक्स्ट्रा कवरिंग है ये सिर्फ प्लांट cell का यूनिक फीचर है, क्योंकि ये एनिमल में प्रेजेंट नहीं है। तो उन्होंने क्या, plant tissue that the presence of cell wall is a unique character of plant cell.
तो cell वॉल जो है वो किसका यूनिक कैरेक्टर है? प्लांट cell का। फिर on the basis of this Schwann propose the hypothesis, है ना, इसके बेसिस पर स्वान ने क्या प्रपोज की? Hypothesis that the bodies of animal and plants are composed of cells and product of cell. इसी बेसिस पर इन्होंने एक हाइपोथेसिस प्रपोज की कि जो प्लांट्स एंड एनिमल्स है वो किससे बने हुए हैं? Cell and product of cell से, राइट। चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो याद रहेगा थ्योरी जो है वो किसने दी थी? Cell theory Matthias Schleiden and Theodor Schwann ने दी थी। मैथियस स्क्लीडन ने क्या बोला था कि जो, अ, से-, अ, ऑल प्लांट जो है वो डिफरेंट टाइप ऑफ cell से मिलकर बने होते हैं जो कि फॉर्म करते हैं टिश्यू, राइट। वहीं पर स्वान ने तीन बातें बोली थी। पहले तो कि थिन आउटर जो कवरिंग है जिसे आज हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, cell वॉल यूनिक फीचर है प्लांट cell का। और थर्ड पॉइंट था कि एनिमल एंड प्लांट जो है वो कंपोज्ड है किसके? Cell and product of cell के। कौन ब्रिटिशर है, कौन, अ, जर्मन है, कौन जूलॉजिस्ट है, कौन बॉटनिस्ट है, ये सब चीजें हमें क्लियर है। बट cell theory का एक ड्रॉबैक है। क्या है ड्रॉबैक? तो ड्रॉबैक को याद रखना। अब सिंपल सी बात है, ये कुछ बात बोलेंगे, कोई थ्योरी देंगे तो दूसरे साइंटिस्ट तो ऑब्वियस ही बात है ऑब्जेक्शन उठाएँगे ही, वो तो पूछेंगे ही। जैसे कि आपसे वाइवा लिया जाता है कि ठीक है आपने ये चीज पढ़ी बट बताइए, इसको प्रूव करिए। सिंपल सी बात है ना, प्रूव करना है आपको, आपने एक्सपेरिमेंट किया है तो अब जो सामने वाला सवाल पूछेगा, जो, अ, सवाल के आपको जवाब देने ही पड़ेंगे, राइट। तो यहाँ पर साइंटिस्ट ने कुछ सवाल किए किससे? थियोडर एंड स्वान से, राइट। बट उसका वो आंसर दे नहीं पाए, राइट। उन्होंने क्या सवाल किया था कि भाई जो नए cell बन रहे हैं वो कहाँ से बन रहे हैं? तो इन्होंने क्या करा, they did not explain that from where new cell arises, from where new cell arises, right? तो ये भाई नहीं बता पाए कि नए cell कहाँ से आ रहे हैं, है ना, तो ये चीज नहीं बता पाए। इसी चीज का फायदा उठा लिया किसने? rudolf virchow ने। किसने? rudolf virchow ने। rudolf virchow ने बता पाए कि भाई नए cells कहाँ से आ रहे हैं। तो मॉडिफाइड cell theory किसने दी है? rudolf virchow ने इन 1855। कब दी है? 1855 में, राइट। चलिए तो ड्रॉबैक भी आपको याद रखना है। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट। चलिए भाई, चलिए चलिए, स्क्रीनशॉट तो आप ले चुके हैं, हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, Schleiden and Schwann together formulated the cell theory. तो स्क्लीडन एंड स्वान ने साथ मिलकर क्या दी है? Cell Theory दी है। क्या दी है? Cell theory. अब देखिए, this theory however did not explain as to how new cells were formed, but इस थ्योरी में ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि नए cell कैसे बन रहे हैं, राइट। अब देखिए, rudolf virchow आए कब? 1855 में। कब आए? 1855 में। First explain that cell divided and new cells are formed from pre existing cells. इन्होंने rudolf virchow ने पहली बार बताया कि जो नए cells बने हैं वो पुराने cell से ही बने हैं, मतलब प्री एग्जिस्टिंग cell से ही नए cells फॉर्म हुए हैं, राइट। ये किसने बताया था? rudolf virchow ने। और इसे इन्होंने कहा था, इस थ्योरी को उन्होंने नाम दिया ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला। ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला का मतलब है फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग cell से ही नए cell का फॉर्मेशन हुआ है, राइट। चलिए, तो कब किया था इन्होंने? मॉडिफाइड cell theory गिवन बाय, किसने दिए जल्दी बताइए? rudolf virchow इन 1855। कब दी है? 1855 में, राइट। क्लियर है। अब देखिए इन्होंने क्या बोला? ओमनिस सेलुला ई सेलुला। इन्होंने क्या बोला? ओमनिस सेलुला ई सेलुला, ओमनिस सेलुला, ओमनिस सेलुला ई सेलुला, राइट। क्या बोला इन्होंने? ओमनिस सेलुला ई सेलुला। इसका मतलब क्या है? New cells are formed from pre existing cell. इन, इनका कहना है new cells are formed from pre existing cell, right. Clear है? इनका कहना है कि पुराने cell से ही नए cells बने हैं। जैसे कि हम अमीबा की बात करें, किसकी बात करें? अमीबा की, ठीक है। तो अमीबा है, ये क्या है? ये अमीबा है, ठीक है। ये इसका न्यूक्लियस है, ये क्या है? अमीबा। अमीबा में क्या हुआ? बाइनरी फिजन। क्या हुआ? Binary fission. अभी हमें नहीं पता फिजन विजन क्या है। चलिए, तो यहां से क्या बने? इस अमीबा में क्या हुआ? डिवीजन हुआ, तो दो नए अमीबा बने। क्या बने? दो नए अमीबा बने, राइट। तो ये क्या है? न्यू डॉटर cell, ये क्या है? न्यू डॉटर cell, राइट। ये भी क्या है? New daughter cell, cell, right. तो क्या हुआ है? पुराने cell से नए cells बने। क्या बने हैं? पुराने cell से नए cells बने हैं। यही चीज किसने बोली है? हमारे rudolf virchow ने, राइट। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ये क्या है? प्री एग्जिस्टिंग cell है। ये क्या है? Pre existing cell, cell, right. चलिए ओके, आई होप आपको इतना सब क्लियर होगा। हर एक चीज, हर एक पॉइंट हम कवर कर चुके हैं। चलिए, he modified the hypothesis of Schleiden and Schwann to give the theory of, uh, cell theory of final shape, जो कि कौन नहीं बता पाया था, आपके स्क्लीडन एंड स्वान नहीं बता पाए थे कि नए cells कैसे बन रहे हैं, कहां से आ रहे हैं नए cell. तो उसी को फाइनल शेप किसने दिया है? rudolf virchow ने। मतलब मॉडिफाइड cell theory किसने दी है? rudolf virchow ने। अब देखिए, cell theory as a understood today is, अभी हम क्या cell theory को, cell theory से क्या समझ रहे हैं, देखिए, all living organism are composed of cells and product of cell. ये तो किसने बोल दिया था? हमारे स्वान ने बोल दिया था कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो किससे बने हुए हैं? cell और प्रोडक्ट ऑफ cell से, राइट। और दूसरा पॉइंट क्या है? All cells arises from pre existing cell. ये किसने बोल दिया था? वर्चाउ ने, राइट। ये किसने बोला है? स्वान ने। तो ये cell theory के हिसाब से पहला पॉइंट आ गया। दूसरा पॉइंट आ गया किसके हिसाब से? rudolf virchow के हिसाब से, राइट। तो ये आ गया rudolf virchow के हिसाब से। ओके, इतना क्लियर हुआ? जल्दी बताइए, ये किसने बोल दिया था? rudolf virchow. इतना क्लियर हुआ? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहीं पर हमारा ये वाला पार्ट खत्म होता है cell theory वाला। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें अपने यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारे के सारे अपडेट्स नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके, डेली बेसिस आप premiere videos and live videos attend कर सके और आपका जो कोर्स है बिल्कुल साथ में चले, राइट। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो आपको क्या करना है, सिंपली गूगल या क्रोम पर जाना है और वहां पर टाइप करना है Magnet Brains, तो आपको इस तरीके का एक पेज मिल जाएगा। इस पेज में आपको किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्व तक की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, स्पेशली इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए। यहाँ पर स्ट्रीम वाइज कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है और इस प्लेलिस्ट में इंक्लूड है हर एक चैप्टर का ncert का पूरा theory part, advance theory, ncert solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice questions. इन सब के थ्रू आप हर एक चैप्टर को काफ़ी स्ट्रॉन्ग करने वाले हैं और अपने सिलेबस को काफ़ी अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com. और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल हैं, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे सारे कोर्सेज आपको हिंदी में अवेलेबल है, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेस आपको इंग्लिश में अवेलेबल रहेंगे। अब बात आती है इन दोनों चैनल पे कौन-कौन से कोर्सेस अवेलेबल है, तो यहाँ पर आपको cbsE बोर्ड की तैयारी कराई जाती है। किसकी? cbsE बोर्ड की। क्या Magnet Brains पर सिर्फ cbsE बोर्ड की तैयारी कराई जाती है? क्या स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए Magnet Brains का प्लेटफॉर्म नहीं है? क्या स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चे Magnet Brains से नहीं पढ़ सकते? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English, ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।